Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों आज हम लोग देखेंगे आगामी सी टेट, यूपी टेट और ऑल अदर टीईटी एग्जाम के लिए एनवायरनमेंट स्टडी का पार्ट फाइव। इससे पहले part four, part three, part two, part one video बनाए जा चुके हैं। अगर आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो ये आप पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिए क्योंकि आपको इसमें आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं अनअकैडमी पर भी पढ़ाता हूं, तो आप अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके उसमें the GS platform search करके आप हमारे साथ अनअकैडमी पर जुड़ सकते हैं। और मैंने अपनी Unacademy Profile की लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके आप हमें अनअकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं और वहां पर हमारी वीडियोस को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पर देखिए जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर है ऑप्शन बी 29 जुलाई को, यानी कि हर वर्ष 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस मनाया जाता है। और ये दिवस मनाया क्यों जाता है तो मैं आपको बता दूं, वन्य प्राणी बाघ की स्थिति के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस 29 जुलाई को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। और प्रत्येक वर्ष 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में मनाए जाने का जो निर्णय है वो 2010 में आयोजित सेंट पीटर्सबर्ग बाघ सम्मेलन में लिया गया है। तो ये आपको पहले क्वेश्चन से इतनी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब प्रारंभ किया गया था? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और किसी भी टीईटी एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि 1973 में भारत में प्रोजेक्ट टाइगर आरंभ किया गया था। तो ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाएगा, ठीक है, यानी कि 1973 इसका आंसर हो जाएगा। अब मैं आपको बता दूं ये बाघ परियोजना है क्या। तो देखिए, बाघ प्रजाति के विलुप्त प्राय होने की समस्या को देखते हुए इसके संरक्षण के लिए, यानी इसको बचाने के लिए सरकार ने अप्रैल 1973 में बाघ परियोजना यानी कि प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ की थी और इसका उद्देश्य बाघ को समाप्त होने से बचाना था, ठीक है। तो बाघ में प्रोजेक्ट टाइगर, जो भारत में प्रोजेक्ट टाइगर है या फिर बाघ परियोजना है, वो कब शुरू हुई थी? सन 1973 में, 1973 में शुरू हुई थी। तो ये आपका सेकेंड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहाँ पर है? ठीक है, भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहाँ है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, नई दिल्ली में, यानी कि नई दिल्ली में भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान है। तो मैं आपको बता दूं, दिल्ली चिड़ियाघर को, जिसको राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहते हैं, उसको उन्नीस सौ में राष्ट्रीय प्राणी उद्यान का दर्जा प्राप्त किया गया और दिल्ली के दर्शनीय स्थल से इसमें राष्ट्रीय जैविक उद्यान के रूप में इसको प्रकाशित भी किया गया था। और मैं बता दूँ, इसका जो इंग्लिश में नाम है वो है नेशनल जूलॉजिकल पार्क, जो कि दिल्ली में है, ठीक है। तो आपका थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है और उनमें काफ़ी कंफ्यूजन होती है। तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। यानी कि जो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है वो भारत में सबसे पहले राष्ट्रीय उद्यान के रूप में इसको स्थापित किया गया था। और इसकी स्थापना कब हुई थी ये भी आपको पता होना चाहिए। तो देखिए, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना सन 1936 में, यानी 1936 में इसकी स्थापना हुई थी। तब इसका नाम हेली नेशनल पार्क था, ठीक है। और उत्तराखंड के नैनीताल नैनीताल जिले में ये स्थित है। और यहाँ पर वर्ष 1973 में सर सबसे पहले प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत यहीं पर की गई थी। तो आपको फोर्थ क्वेश्चन से इतनी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत में निम्नलिखित जैव भंडारों में से गारो पहाड़ियों पर कौन सा फैला हुआ है? यानी जो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें जो गारो खासी जयंतिया पहाड़ी हैं पूर्व उत्तर भारत में, तो गारो पहाड़ियों पर निम्न में से क्या है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा नौकरेक, ऑप्शन यहाँ पर ए सही होगा। तो देखिए, जो नौकरेक जैव भंडार है वो गारो पहाड़ियों पर फैला हुआ है, जबकि अगस्त्यमलाई जो पश्चिमी घाट पर है जिसको अन्नामलाई बोलते हैं, और दिबांग जो है, ठीक है, या दिहांग, ये अरुणाचल में है, और पश्चिमी सियांग और दिबांग घाटी में फैला हुआ है, और नंदा देवी कहाँ पर है, उत्तराखंड में है। तो ये नौकरेक जो आंसर हो जाएगा वो नौकरेक कहाँ है, गारो पहाड़ियों पर फैला हुआ है, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें साइबेरियन सारस, ठीक है, यहाँ पर साइबेरियन सारस की बात की गई है। साइबेरियन सारस के लिए आदर्श प्राकृतिक निवास है, यानी कि भारत में साइबेरियन सारस किस स्थान पर या फिर किस राज्य में सबसे अनुकूल स्थिति में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, option A Rajasthan, option B Arunachal Pradesh, option C Andhra Pradesh, option D Odisha. तो इसका जो राइट आंसर होगा राजस्थान, ऑप्शन यहाँ पर ए सही होगा। तो राजस्थान के भरतपुर जिले में, ये जिले का नाम आप ध्यान रखिएगा क्योंकि इसी से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि वो कौन सा जिला है जो राजस्थान का ऐसा जिला है जहाँ पर साइबेरियन सारस पाई जाती है। तो इसका आंसर होगा भारत, राजस्थान के भरतपुर जिले में स्थित केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। राष्ट्रीय उद्यान का नाम भी आप ध्यान रखेंगे, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, ये साइबेरियन सारस का प्राकृतिक स्थान है और ये सारस सर्दियों में यहाँ पर प्रवास करते हैं। तो ये आपका सिक्स्थ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसके चार ऑप्शन है, option A Maharashtra, option B Jammu और Kashmir, option C Madhya Pradesh, option D Andhra Pradesh. तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी जम्मू कश्मीर में, यानी कि जो सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है वो जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। और जम्मू कश्मीर में स्थित सिटी फॉरेस्ट राष्ट्रीय उद्यान का परिवर्तित नाम रख के ये सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान नाम रखा गया है। इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा कि जो सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है इसका पहले क्या नाम था? इसका पहले नाम था सिटी फॉरेस्ट राष्ट्रीय उद्यान और ये कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। तो आपका ऑप्शन बी सही होगा, ठीक है। तो आपका सेवेंथ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस पशु के लिए जाना जाता है? ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गेंडा के लिए, ठीक है, यानी कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान गेंडा पशु के लिए जाना जाता है। अब आपको ये पता होना चाहिए ये कहाँ पर है, ठीक है। तो देखिए ये आपका असम में है और मैं आपको बता दूँ काजीरंगा वन्य जीव अभ्यारण्य असम राज्य में ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे स्थित है और एक हज़ार एक सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ये फैला हुआ है और इस अभ्यारण्य में एक सींग वाले गैंडे और हाथियों का प्रमुख रूप से निवास मिलता है। ये ध्यान रखेंगे, ये कोई टाइगर रिजर्व नहीं है, ठीक है। अगर हम टाइगर रिजर्व की बात करेंगे तो वो कान्हा मध्य प्रदेश में है, रणथंभौर राजस्थान में है, बांधवगढ़ मध्य प्रदेश में है, ये प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। लेकिन ये जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है ये केवल और केवल मूल रूप से गेंडा के लिए, और हालाँकि इसमें हाथी भी पाए जाते हैं, और ये आपका असम राज्य में है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों में कौन सा एक बस्तर क्षेत्र में है? ठीक है, यानी कि बस्तर जिले के आसपास ये कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन बी कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन सी राजाजी राष्ट्रीय उद्यान और ऑप्शन डी इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन में जो राइट आंसर है इंद्रावती, ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये कहाँ पर है? ये छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में दंतेवाड़ा जिले में स्थित है, ठीक है। बस्तर एक क्षेत्र है और दंतेवाड़ा जिला है और लगभग दो हज़ार सात सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये विस्तृत है। और इस उद्यान को 1981 यानी कि उन्नीस सौ इक्यासी में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिला था और उन्नीस सौ तिरासी में से टाइगर रिजर्व का दर्जा प्रदान किया गया था। तो इस तरह से यहाँ पर ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है। बस्तर क्षेत्र में इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही होगा। आगे देखते हैं इस वीडियो का दसवां question, Yellowstone national park कहाँ पर स्थित है? ठीक है, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसके देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए कनाडा में, ऑप्शन बी कोलंबिया में, ऑप्शन सी केन्या में, ऑप्शन डी या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी संयुक्त राज्य अमेरिका में। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर होगा संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो देखिए येलोस्टोन नेशनल पार्क संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रीय पार्क है, यानी सबसे पहले इसी राष्ट्रीय पार्क को अमेरिका में बनाया गया था। और इसकी स्थापना कब हुई थी ये आपको पता होना चाहिए। तो देखिए येलोस्टोन नेशनल पार्क की स्थापना सन अठारह बहत्तर में हुई थी, ठीक है? 1872 में इस पार्क की स्थापना की गई थी और ये पार्क संयुक्त राज्य अमेरिका के व्योमिंग, मोंटाना और इडाहो राज्यों में फैला हुआ है। और एक पॉइंट और आपको पता होना चाहिए कि जो ओल्ड फेथफुल गीजर है, जो गर्म पानी के गीजर होते हैं, वो इसी नेशनल पार्क में स्थित है। कौन सा नाम है? ओल्ड फेथफुल गीजर। और इसके अतिरिक्त ग्रैंड कैनियन भी इसी नेशनल पार्क में है, ठीक है? तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये रहे आज की वीडियो के 10 महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपने यहाँ पर कवर किए। उम्मीद करते हैं इन क्वेश्चन से आपका एनवायरनमेंट स्टडी के जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो रहे होंगे और आपकी किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे यूपी टेट, सी टेट या फिर किसी भी अदर एसएससी की एग्जाम के लिए ये जो एनवायरनमेंट के क्वेश्चन है वो आपके लिए यूजफुल साबित होंगे। तो अंत में बस यही कहूँगा, अगर आपने हमारे फेसबुक पेज को ज्वाइन नहीं किया है तो फेसबुक पेज की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे फेसबुक पेज को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आपको क्वेश्चंस मिलते रहते हैं। तो वीडियो में कमेंट जरूर कीजिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, क्या आपको और इसी तरह के आपको ये वीडियोस चाहिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।